Welcome to back my another videos और आज के इस वीडियो में स्वागत है आप सभी को। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप सभी के बीच फेसबुक के बारे में। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि फेसबुक पर वीडियो अपलोड करके काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाए जा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फेसबुक को कैसे लॉगिन करना है और कैसे उस पेज को क्रिएट करना है। एक ही फेसबुक के आईडी लॉगिन करके आप ज़्यादा से ज़्यादा पेज को क्रिएट कर सकते हैं। और पेज को क्रिएट कैसे किया जाता है, तो सबसे पहले पेज को क्रिएट करने के लिए आपको फेसबुक को डाउनलोड करना होता है, फेसबुक को लॉगिन करना होता है। अगर जीमेल आईडी से अगर लॉगिन है तो फिर उस पर जाकर के आप नया से पेज को क्रिएट कर देते हैं। अगर वैसा अगर नहीं है तो आप जिस अकाउंट से, आप जिस ईमेल आईडी से आप अगर यूट्यूब चैनल को चलाते हैं, चाहे जिस भी प्रकार के चलाते हैं सोशल मीडिया को, तो आप उसी ईमेल आईडी से फेसबुक को नया बना लेना है, लॉगिन कर लेना है और उसके बाद वहाँ तक का प्रोसेस छोड़ देना है और डायरेक्ट जाना है पेज में और नया पेज को क्रिएट करना है। और उस पेज में क्रिएट करने के बाद वहाँ पर प्रोफाइल फ़ोटो, कवर फोटो और प्रोफाइल को जितना भी डिटेल्स है, डिस्क्रिप्शन है, सब लिख देना है जैसे यूट्यूब में होता है। और यहाँ पे तो बहुत ही आसान होता है क्योंकि यूट्यूब में थोड़ा ज़्यादा लॉन्ग होता है। तो मैंने बताऊँगा लॉगिन करने के लिए किस तरह से लॉगिन किया जाता है, मोबाइल से लॉगिन होता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं फेसबुक के बारे में कि फेसबुक पर नया पेज को कैसे क्रिएट करेंगे और कैसे वीडियो को अपलोड करेंगे, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ।
गाइज मैं आपको बता दूं, सबसे पहले फेसबुक को अपनी ईमेल आईडी डाल करके लॉगिन कर लेना है। उसके बाद अब थ्री वाले डॉट पे जाएंगे और थ्री वाले डॉट पे जाने के बाद हमें इस तरीके का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे पेजेस दिख रहा होगा, पेजेस, तो पेजेस पे क्लिक करना होता है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन देगा क्रिएट, डिस्कवर, इनवाइट, मतलब काफ़ी सारे ऑप्शन देता है। तो अभी हमें क्रिएट पे जाना है और गेट स्टार्ट पे क्लिक करना होता है। अब यहाँ पे पेज का नाम डालना होता है, जैसे कि जिस पेज से आप चलाना चाहते हैं फेसबुक को। तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल का ही नाम डाल दिया अपने फेसबुक पेज पे, जैसे कि मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है Mr Vivek Creator. अब यहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे। अपना पेज का नाम डालने के बाद यहाँ पे अब नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन देता है, आप अपने अनुसार यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को पेज में ऐड करना होता है। जैसे कि मैं वीडियो क्रिएट करता हूँ तो वीडियो क्रिएटर को यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक है। जो लोग ब्लॉग बनाते हैं उन लोग पर्सनल ब्लॉग को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ऐड एन एड्रेस, अब यहाँ पे हमारा एड्रेस को चूज कर लेना है। अब उसके बाद आती है प्रोफाइल फ़ोटो। प्रोफाइल फ़ोटो को चूज करने के बाद अगर आपका फ़ोटो एडजस्ट नहीं है तो आप क्रॉप वाले ऑप्शन पे जा करके अपने फ़ोटो को अपने अनुसार क्रॉप कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे ही फ़ोटो आपका एडजस्ट हो जाता है तो आप डन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अब आपका फ़ोटो प्रोफाइल में आ गया। अब उसको सेव कर देना है। जैसे ही आप इसको सेव करते हैं, अब आता है ऐड कवर फ़ोटो। तो हम कवर फ़ोटो को डाल लेंगे। यहाँ पे अपने अनुसार इसे भी हम क्रॉप करेंगे और एडजस्ट कर लेंगे और उसके बाद इसे भी हम सेव कर देंगे। तो फेसबुक पे हमारा कवर फ़ोटो और प्रोफाइल फ़ोटो ऐड हो गया। अब हम इसके व्हाट्सएप से जोड़ने के लिए बोल रहा है connect WhatsApp to Facebook. Facebook से हम व्हाट्सएप को कनेक्ट करेंगे तो अपने मोबाइल नंबर को डालेंगे जो नंबर से आपका Facebook बना होगा, उस पर कोड जाता है, कोड डालना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्रिएट व्हाट्सअप ऐड है, यहाँ पे व्हाट्सअप से जोड़ सकते हैं। अब उसके बाद आता है यहाँ पे क्रिएट पोस्ट। तो अब हम यहाँ पे वीडियो को पोस्ट करेंगे। वीडियो को यहाँ पे पोस्ट करने के बाद यहाँ पे आता है टाइटल लिखने के लिए। वीडियो में टाइटल क्या लिखें, तो देखिए जो आपका वीडियो है किस प्रकार से है, आ, आप वीडियो में क्या बताए हैं उसी के अनुसार यहाँ पे टाइटल डाल देना है, जैसे यूट्यूब पे डाला जाता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइटल डाल दिया हूँ फेसबुक पेज क्रिएट करें। अब यहाँ पे इसमें रूल क्या है कि डिस्क्रिप्शन जो होता है अलग डाला जाता है यूट्यूब पे, लेकिन फेसबुक में क्या है टाइटल के जस्ट बगल में हैशटैग लगा करके आप लगा सकते हैं यहाँ पे टैग्स को, ठीक है। तो टैग्स को यहाँ पे लगा लिया। उसके बाद क्या होता है यहाँ पे कॉपी सबको करके और डिस्क्रिप्शन में सेम सेम पेस्ट कर देना है। तो ये फेसबुक का रूल है। अब उसके बाद यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन को ओपन करते हैं और इसे हम पेस्ट करेंगे। तो ये हमारा हो गया डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन में हम अपना चीज़ लिखेंगे अलग, जैसे कि ये डिस्क्रिप्शन अलग था, ठीक है। तो अपडेट डिस्क्रिप्शन, तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे mr vivek creator ऑफिशियल। ये हो गया एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन, मतलब डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है सजेस्ट करना, ठीक है। तो मैंने इसमें डिस्क्रिप्शन को लिख दिया। अब उसके बाद यहाँ पे मेरा जो पेज है वो क्रिएट हो गया सही से, और अब हम वीडियो को यहाँ पे पोस्ट भी करेंगे। तो अब दिखाते हैं वीडियो को पोस्ट कैसे करते हैं, ठीक है। तो मैंने वीडियो को वहाँ पे टाइटल डाल दिया था और टैक्स डाल दिया था, वो सब कंप्लीट है। अब यहाँ पे सजेशन ग्रुप में जाना है और इसके बाद यहाँ पे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि ये मनोज दे का ग्रुप हो गया और उसके बाद पीयूष जोशी ब्लॉग का ग्रुप हो गया। तो ये सभी ग्रुपों में जा कर के ज्वाइन बटन पे जाकर क्लिक करना है। आप इन सभी ग्रुपों से ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैंने इन सभी ग्रुपों में ज्वाइन कर लिया है और अब उसके बाद दिखाते हैं यहाँ पे, जैसे कि ये हो गया पीयूष जोशी ब्लॉग, और उसके बाद और भी ढेर सारे, जैसे कि एक है खान सर मोटिवेशन। तो ये सब जितने भी ग्रुप है सभी ग्रुप में जा कर के ज्वाइन कर लेना है। इससे ये होगा कि जो भी अपडेट मिलेगा आपको इससे नॉलेज मिलेगा।
करते हैं उस दिन क्या हुआ था, हालांकि मैं मौजूद नहीं था, मैं दिल्ली था। अभी।
सो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि किस तरीके से मैंने फेसबुक को लॉगिन किया और कैसे मैंने नया पेज क्रिएट किया और पेज क्रिएट करने के बाद उसमें प्रोफाइल का फ़ोटो डाला, उसके बाद बैक कवर का फ़ोटो डाला, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे लॉगिन कर दिया और उस फेसबुक का पेज को मैंने क्रिएट कर दिया। अब उसके बाद कुछ डिस्क्रिप्शन डालने का होता है जो मैंने अभी कुछ भी नहीं डाला हूँ क्योंकि अभी स्लाइड कर दिया सब। तो वीडियो को मैंने भी अपलोड कर दिया था। तो आप लोग को मैंने सब कुछ बता दिया इस वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा नॉलेज समझ में आया होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।